आज हम बात करने जा रहे हैं वैदिक मैथमेटिक्स की एक और टेक्निक के बारे में, जिसका नाम है Sankalana Vyavakalanabhyam. By addition and by subtraction ये भी बोल सकते हैं इसे। अब देखिए, ये जो सूत्र है या फॉर्मूला, ये किस तरह के क्वेश्चंस में अप्लाई होता है, ये मैं आपको बताती हूँ। अगर हमें कोई लीनियर इक्वेशन सॉल्व करनी है टू वेरिएबल्स की, जैसे a x plus b y equals to c one, दूसरी इक्वेशन है b x plus a y equals to c two. इस तरीके के हमारे पास दो इक्वेशंस हैं और हमें इसको सॉल्व करके x और y की वैल्यू निकालनी है। वहाँ पर हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो आइए देखते हैं। इस इक्वेशन की एक खास बात क्या है कि जो यहाँ पर y का कोफिशिएंट है वही यहाँ पर x का कोफिशिएंट है, और जो x का कोफिशिएंट है पहली इक्वेशन का वो ही y का कोफिशिएंट है दूसरी इक्वेशन का। तो ये दोनों कोफिशिएंट सेम होने चाहिए, तब हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। अब देखते हैं इसका कोई एक एग्जाम्पल। जैसे हमारे पास दो इक्वेशंस हैं, six x plus five y equals to twenty five, दूसरी इक्वेशन है five x plus six y equals to thirty. ये है इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू। अब हमें इन दोनों को सॉल्व करके x और y निकालना है। जो हमारा ट्रेडिशनल मेथड है सॉल्व करने का, उसमें हमें क्या करना होता है कि किसी एक का कोफिशिएंट बराबर करना होता है। तो उस तरीके से करने के लिए हम इसको क्या करेंगे, पहले नीचे वाले को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे सबको, और ऊपर वाले को फाइव से करेंगे सभी को मल्टीप्लाई, जिससे कि x का जो कोफिशिएंट है वो बराबर हो जाए। फिर उसके बाद हम उसको फर्दर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, दो स्टेप्स करेंगे हम। सबसे पहले करेंगे एडिशन और उसके बाद हम करेंगे Subtraction. तो आइए देखते हैं, अगर हमने वन और टू इक्वेशन ऐड कर ली by adding one and two, तो देखिए हमें क्या मिलेगा, six plus five eleven x, यहाँ भी सिक्स प्लस फाइव ही है, इलेवन वाई, इधर क्या आ जाएगा फिफ्टी फाइव। अब इसमें से अगर हम इलेवन कॉमन ले लेते हैं या इलेवन से डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, x plus y equals to five, क्योंकि इलेवन फाइव से फिफ्टी फाइव। इसको हम थर्ड इक्वेशन मान लेते हैं। अब जैसे हमने इक्वेशन को ऐड किया ये दोनों को, इसी तरह से अब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं वन और टू को। अब हम लिखेंगे सब्ट्रैक्टिंग वन एंड टू, तो देखिए हमारे पास क्या आएगा, सिक्स माइनस फाइव एक्स बचेगा, यहाँ है फाइव माइनस सिक्स तो यहाँ पे माइनस एक्स आ जाएगा, minus y equals to twenty five minus thirty, ये हो जाएगा माइनस फाइव। तो ये हमारे पास आ गई फोर्थ इक्वेशन। अब देखिए थर्ड इक्वेशन ये है, फोर्थ इक्वेशन ये है। अब हम क्या करेंगे, थर्ड और फोर्थ को फिर से ऐड करेंगे, एडिंग थर्ड एंड फोर्थ। तो हमारी देखिए कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो गई क्योंकि अब ये सिंपल नंबर्स हैं जो आसानी से ऐड हो सकते हैं। तो ये आ जाएगा, यहीं से हम देख लेते हैं सीधे x और x ऐड हो गए, क्या बन जाएगा? टू एक्स, वाई और y कैंसिल हो जाएँगे ऐड करते समय क्योंकि अपोजिट साइन है, और इधर है फाइव और इधर माइनस फाइव, तो ये ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब x इक्वल्स टू ज़ीरो। तो देखिए कितनी आसानी से हमने x निकाल लिया। अब इस x की वैल्यू हम किसी भी इक्वेशन में रख सकते हैं तो हमें y मिल जाएगा। चलिए हम थर्ड इक्वेशन में रख लेते हैं। यहाँ पर अब हमने x की जगह ज़ीरो पुट करना है, तो क्या हो जाएगा ये देखिए zero plus y equals to five, तो y आ जाएगा फाइव। तो ये हमारी देखिए y की वैल्यू आ गई और ये x की वैल्यू आ गई। तो इसमें देखिए कैलकुलेशन बहुत ही ईजी थी। अगर ट्रेडिशनल मेथड से करते तो उसमें हमें कैलकुलेशंस ज़्यादा करनी पड़ती, और इससे भी बड़ी इक्वेशन कोई अगर है तो इस तरीके से बहुत इजीली उसका आंसर हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसलिए इस मेथड का नाम एडिशन एंड बाय Subtraction रखा गया है। Thank you.